नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर और हम आज बात करने वाले हैं nord stream 2 के बारे में। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल आया था ओआरएफ में, जहां पे Russia, यूरोपियन यूनियन और nord stream की बातें की गई है, इकोनॉमिक्स वर्सेस जियोपॉलिटिक्स। तो इस वीडियो में पहले मैं आपको बताऊंगा nord stream एग्जैक्टली है क्या और एक व्यापक विश्लेषण करेंगे, दोनों पहलू देखेंगे, nord stream प्रो स्टेटमेंट्स और आर्गुमेंट्स और एंटी nord stream आर्गुमेंट्स, क्योंकि हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ने बहुत सारे सैंक्शंस लगाए हैं nord stream 2 pipeline के खिलाफ। और nord stream में अगर हम लोग बात करें तो एक तरफ Russia पार्टी है और दूसरी तरफ बहुत बड़ी पार्टी है Germany, जो एलाई कह सकते हैं हम लोग यूनाइटेड स्टेट्स की है। तो एक जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लेक्सिटी यहां पर डेवलप हो गई है, तो इसके बारे में हम लोग आज सीखेंगे। Let us begin the discussion. लेकिन उससे पहले अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. साथ ही साथ StudyIQ आपके लिए है comprehensive prelims cum mains program for UPSC 2021। For more information download the app. तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं nord stream के बारे में। अगर मैं nord stream की बात करूं, nord stream एक ऑफशोर natural gas pipeline है। वो pipeline जाती है Russia से लेकर Germany तक। nord stream की दो pipeline है, nord stream 1 और nord stream 2। अगर nord stream 1 की बात करूं, वो ऑलरेडी वाइबॉर्ग से लेकर लुबमिन तक कनेक्टेड है, ऑपरेशनल है, ये nord stream 1 है। और nord stream 2 जो है ये कनेक्ट होगा उस्त लुगा से लेकर लुबमिन तक। मैं आपको इसका फिगर दिखाऊंगा थोड़ी ही देर में। nord stream की अगर हम लोग बात करें तो ये एक जॉइंट प्रोजेक्ट है जिसमें मेन पार्टी है Russia। Russia के मेजॉरिटी स्टेक्स हैं गाजप्रोम। तो nord stream 1 में तो गाजप्रोम है ही, nord stream 2 में भी गाजप्रोम है ही है। इनफैक्ट nord stream 2 में एक होली ओन्ड सब्सिडरी है गाजप्रोम की, वो इन्वॉल्व है इस पर्टिकुलर पार्टी में, इसीलिए इसके ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगे हुए। चलिए देखते हैं nord stream कहां से कहां गुजरती है। मैंने आपको बताया था दो pipeline है, वाइबॉर्ग और उस्तलोगा, जो एक सॉलिड लाइन है वो कंप्लीटेड लाइन है वाइबॉर्ग से लेकर ग्रेफ्सवाल्ड तक Germany में, इट इज ऑलरेडी ऑपरेशनल। और जो दूसरी लाइन है उस्तलोगा से लेकर जाएगी Germany तक, वो 90% कंप्लीट हो चुकी है। इसके ऊपर सैंक्शन लगाए गए, मतलब ये नीचे वाली जो लाइन है इसके ऊपर अभी यूनाइटेड स्टेट्स ने सैंक्शन लगाए हैं रशियन कंपनीज के ऊपर और जो भी इसकी कंस्ट्रक्शन में इन्वॉल्व है उसके ऊपर। तो अगर हम लोग nord stream 2 की स्पेसिफिकली बात करें तो 2015 में इसको एनविजन किया गया था। और याद रखिएगा कि nord stream एक ऐसी pipeline है जो गुजरती है अंडर सी मतलब baltic sea के नीचे से जा रही है ये pipeline Germany पहुंचेगी और Germany से एंटायर यूरोपियन मार्केट में गैस को भेजा जाएगा। जॉइंट वेंचर है ये, जैसे मैंने आपको बताया Russia की गाजप्रोम तो है ही है, लेकिन गाजप्रोम के अलावा भी यूरोपियन यूनियन की भी बहुत सारे कंपनीज है, जैसे Engie, OMV, Royal Dutch Shell, Uniper और विंटरशेल, ये सब इन्वॉल्व है। बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है, इसकी कम से कम आधी फाइनेंसिंग Russia से आ रही है और आधी यूरोपियन यूनियन से आ रही है। 90% कंप्लीट हो चुका है और अगर ये कंप्लीट हो जाएगा तो कंप्लीट जो nord stream प्रोजेक्ट है 1 2, जो कैपेसिटी पहले थी उस कैपेसिटी को ये लोग डबल कर देंगे। इसका मतलब यूरोपियन यूनियन और भी ज्यादा डिपेंडेंट हो जाएगा Russia के ऊपर। तो चलिए खबर पे आते हैं वापस। Nord Stream समझने के बाद हाल ही में अक्टूबर 2020 में यूनाइटेड स्टेट्स ने डिसीजन लिया है कि Nord Stream 2 के ऊपर सैंक्शंस लगाएंगे। इससे पहले भी कई सैंक्शंस लगाए गए थे Nord Stream 2 के ऊपर, जिसकी वजह से थोड़ा सा डिसरप्शन हुआ था। लेकिन अगर आप देखो विशेषज्ञों की बात, Trump administration has impose sanctions, but वो कहते हैं कि इट इज टू लेट, क्योंकि बहुत ही एडवांस स्टेज में पहुंच चुका है ये प्रोजेक्ट। तो चलिए देखते हैं एक बैकग्राउंड के बारे में, क्यों यूएस ने Russia की इस कंपनी के ऊपर या Russia के इस प्रोजेक्ट के ऊपर सैंक्शंस लगाए। हम सब जानते हैं कि 2013-14 में क्रीमिया विवाद शुरू हुआ। क्रीमिया का विवाद शुरू हुआ था विक्टर यानुकोविच की वजह से। विक्टर यानुकोविच प्रो Russia बन गए थे, तो वहां पे एक वाद विवाद शुरू हुआ। फिर इवेंचुअली 2014 में क्रीमिया में पावर चेंज हुआ, लेकिन उसके बाद Russia ने क्रीमिया को उठा लिया जो यूक्रेन का भाग था पहले। उसके बाद से हम लोग देख सकते हैं कि वाद विवाद बढ़ चुका है यूएस और Russia के बीच। 2014 में ही यूएस फ्रीडम सपोर्ट एक्ट लाया था यूक्रेन की तरफ से। उसके बाद 2016 में Russia के ऊपर एलिगेशंस भी लगे थे कि उन्होंने इलेक्शंस में छेड़छाड़ की है यूएस इलेक्शंस में। और जब से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आया है सबको लगा था कि वो Russia के साथ रिलेशंस अच्छे बनाएंगे, लेकिन हम लोग देख सकते हैं कि Russia के साथ और भी रिलेशंस बुरे हो चुके हैं यूएस के। जब से ट्रंप आए हैं वो बहुत ही कॉन्फ्रंटेशनल हो गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने दिए हैं। Iraq, North Korea, Syria non proliferation act के तहत सैंक्शन लगाए हैं, कैटसा के तहत सैंक्शन लगाए हैं, ना सिर्फ Russia पे दूसरे देशों पे भी। जी सेवन से Russia को एक्सपेल कर दिया गया। सैलिसबरी पॉइजनिंग के ऊपर जो यूके में हुई थी उसके ऊपर भी बहुत सारे स्टेटमेंट आए ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से। और अभी जो हाल ही में सैंक्शंस आए हैं वो कहा जाता है कि जुड़े हुए हैं एलेक्सी नवाल्नी के पॉइजनिंग से। एलेक्सी नवाल्नी एक Russia के ऑपोजिशन लीडर है जिनको पॉइजन कर दिया गया है, उसके ऊपर वाद विवाद छिड़ चुका है और Nord Stream 2 के ऊपर अभी सैंक्शन लग चुके हैं। तो अभी आने वाला समय ही बताएगा कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है, लेकिन उससे पहले हम लोग देखेंगे कि Nord Stream की आर्गुमेंट क्या है, क्योंकि Nord Stream बहुत ही जरूरी है, इकोनॉमिकली बहुत जरूरी है, लेकिन जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रही है।
पूरा यूरोपियन यूनियन दो भागों में बढ़ चुका है। एक तरफ कहते हैं कि हमें nord stream चाहिए और यहाँ पे मेजर प्लेयर है Germany, और दूसरी तरफ है एंटी nord stream जो लॉबी है वो है ईस्टर्न यूरोप से, पोलैंड, यूक्रेन एटसेट्रा से। तो अगर हम लोग प्रो nord Stream 2 की बात करें, वो कहते हैं कि आने वाले दिनों में यूरोप की जो गैस डिमांड है वो बढ़ने वाली है, क्योंकि पेरिस क्लाइमेट अग्रीमेंट अगर करना है तो हाइड्रोकार्बन्स जो फॉसिल फ्यूल्स है उनको स्टॉप करना पड़ेगा, natural gas क्लीन सोर्स है तो आगे जाकर बढ़ना ही बढ़ना है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि pipeline चाहिए क्योंकि जो उनका ओरिजिनल प्रोडक्शन है नॉर्थ सी से और जो कुछ भी आता है यूक्रेन से वो कम होने वाला है आगे चलकर, तो इस pipeline की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये कहते हैं प्रो nord Stream 2 के जो प्रोपोनेंट्स हैं, पर्टिकुलरली Germany. उसके साथ ही साथ वो कहते हैं कि Russia के पास बहुत सारा natural gas है तो वो कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग पे दे देगा। उसके अलावा जो यूक्रेन से आता था natural gas, यूक्रेन से लैंड बेस्ड pipeline भी है, लेकिन यूक्रेन से जो pipeline आता था उसकी मात्रा कम हो चुकी है। अगर हम लोग देखें पहले यूक्रेन से जो गैस आता था कम से कम 75% डिमांड वो यूरोपियन यूनियन की फुलफिल करता था, लेकिन अभी वो कम होकर 40% हो गया। तो एक तरफ तो इकोनॉमिक बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन anti Nord Stream 2 arguments भी आते हैं। स्पेशली ईस्टर्न यूरोप की जो कंट्रीज है, पोलैंड, यूक्रेन, वो कहते हैं कि हमारा रेवेन्यू बहुत लॉस हो जाएगा अगर आप हमसे गैस नहीं लोगे और Russia से गैस लेना शुरू करोगे Nord Stream 2 से। इसके अलावा जियोपॉलिटिकल प्रॉब्लम्स तो हमेशा रहेंगी, क्योंकि अगर यूरोपियन यूनियन बहुत ज़्यादा डिपेंड हो जाएगा Russia के ऊपर तो वो खुद ही एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो जाएगी। और इन कंट्रीज़ का एक ये भी स्टांस है कि ये जो pipeline है इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट Germany को मिलेगा, ना कि दूसरे सेंट्रल, ईस्टर्न और साउथ ईस्ट यूरोपियन कंट्री से उनको नहीं मिलेगा। उसके अलावा एक बहुत ही बड़ी दिक्कत यह है कि जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लिकेशन हो जाएँगी, क्योंकि नेटो में बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज है, यूएस इसको लीड करता है, Russia के साथ उनके वाद विवाद चल रहे हैं कि तो अगर यूएस कह रहा है कि मत कीजिए तो ये जो बाकी कंट्रीज है उसको अगर कंटिन्यू करेंगे स्पेशली Germany, तो क्या होगा आगे चलकर ये नहीं पता। तो अगर हम लोग व्हाट नेक्स्ट की बात करें, सबसे पहला एक आर्गुमेंट तो ये होगा कि जो प्रोजेक्ट 94% कंप्लीट हो चुका है उसके ऊपर सैंक्शन लगाएँगे तो और भी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। हम कह सकते हैं कि ऑलरेडी जब से क्रीमिया का क्राइसिस हुआ है, यूरोपियन यूनियन और Russia के बीच ऑलरेडी रिलेशंस बहुत ही खराब है, तो नॉर्मलाइज होने का तो अंदेशा अभी तक है नहीं। इनफैक्ट अगर आप Russian foreign minister Sergei Lavrov की बातें सुने, सर्गेई लावरोव कहते हैं कि it will take a very very long time for the two sides, मतलब Russia और यूरोपियन यूनियन को फुल स्केल पार्टनरशिप में आना है तो और भी बहुत देर लगेगी, अभी तो धीरे-धीरे रिलेशंस अच्छे हो रहे हैं। और इसी बीच अगर यूएस इसमें इन्वॉल्व हो जाए तो आगे चलकर क्या होगा ये नहीं पता। बट अभी की खबर तो ये है कि Russia और Germany दोनों ने भी कमिट कर दिया है कि वो Nord Stream 2 को कंप्लीट करेंगे। तो आप देख सकते हो Germany won't abandon its massive gas pipeline with Russia, many experts do tell that. पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या होगा यूएस और जर्मन रिलेशंस का, और अगर यूएस और जर्मन में बात करूं तो क्या होगा यूएस और यूरोपियन यूनियन रिलेशंस का, कि क्यों, क्योंकि यूएस कह रहा है कि Russia के ऊपर हम सैंक्शंस लगाने वाले हैं, इकोनॉमिक स्टेक्स हैं Germany के, तो आगे चलकर हम लोग ये अंदेशा लगा सकते हैं कि कुछ हद तक यूएस और Germany में भी तनाव बढ़ सकता है। That is the conjecture. इसके ऊपर कोई भी खबर आएगी तो हम आपको जल्द से जल्द लाते रहेंगे StudyIQ पर। That is it from my side, I am signing off. Thank you very much. जय हिंद।